T eight hundred ultra smart watch में कैसे अपनी फ़ोटो लगाएं, T eight hundred ultra smart watch में वॉलपेपर कैसे लगाएं, आज की इस वीडियो में हम आपको डिटेल्स में जानकारी देने वाला हूं। एक्चुअली में क्या होता है, कहीं सारे भाई लोग ऐसे हैं जो भाई लोग चाहते हैं गाइस आपके पास में कोई सा भी क्यों ना स्मार्ट वॉच हो, T eight hundred ultra smart watch हो या फिर गाइस यहाँ पे कोई अदर स्मार्ट वॉच हो, एंड ऐसी स्थिति में आप लोग भी चाहते हो उसमें वॉलपेपर में अपना फ़ोटो को गाइस यहाँ पे सेट करना, वॉलपेपर को चेंज करना या फिर बोल सकते हैं वॉलपेपर एक बढ़िया सा वॉलपेपर है लगाना चाहते हो तो उसके लिए क्या करना है आइए जानते हैं। और जो गाइस यहाँ पे आपके मोबाइल फ़ोन में वॉलपेपर होता है उसको आप लोग सेट कर पाओगे और आपको कोई भी दिक्कत है, कोई भी प्रॉब्लम है फेस करने को नहीं मिलेगा। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। फ्रेंड करना क्या है, आपको सबसे पहले यहाँ से थोड़ा स्वाइप अप करना है, कुछ इस प्रकार से। मैं आपको अभी एक बार अच्छे से दिखा रहा हूँ। नीचे से स्वाइप अप करना है, इस ब्लूटूथ को अनेबल करना है, ठीक है। आप जैसे फ्रेंड इस ब्लूटूथ को अनेबल करते हो आपको अपने मोबाइल फ़ोन को लेना है, गूगल प्ले स्टोर ओपन करना है। गूगल प्ले स्टोर ओपन करने के बाद में सर्च बार में जाना है, आपको hi watch pro application search करना है। ऑफिशियली एप्लीकेशन आएगा जिसको आपको डाउनलोड करना है और इंस्टॉल करना है। ओके फ्रेंड, जैसे ही आपका एप्लीकेशन है सक्सेसफुली इंस्टॉल होता है, इंस्टॉल करने के बाद में आपको इसको सिंपली ओपन करना है। ओपन करने के बाद में इस प्रकार से इंटरफेस आएगा, यहाँ पे आओगे, ठीक है। तो आपको यहाँ से वॉच को सबसे पहले कनेक्ट करना है आपको अपने मोबाइल फ़ोन के साथ में। आप कनेक्ट करने के लिए क्या करना है आइए वो चीज़ भी मैं आपको दिखा देता हूँ। आप कनेक्ट करने के लिए फ्रेंड गाइस यहाँ पे एक देखने को मिलेगा, ठीक है। तो आपको इधर आना है सेट वाले ऑप्शन पे, फिर आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। ये कुछ परमिशंस मांगेगा जिनको आपको अलाउ करना है। अब फ्रेंड परमिशंस को अलाउ करने के बाद में बैक आना है, फिर इसके ऊपर क्लिक करना है। अब आपकी स्मार्ट वॉच सर्च हो रही, मतलब स्कैन हो रही है। अभी यहाँ पे वाईफाई के द्वारा आपका मोबाइल फ़ोन स्मार्ट वॉच के साथ में कनेक्ट हो जाएगा। ब्लूटूथ को भी अनेबल कर लेना है। अब जैसे ब्लूटूथ को अनेबल करते हो कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आएगा। तो फ्रेंड गाइस यहाँ पे जो हमारा ब्लूटूथ है गाइस यहाँ से ईजिली सक्सेसफुली सेव हो चुका है। और ब्लूटूथ सेव करने के बाद में आपकी स्मार्ट वॉच है वो भी यहाँ पे आ जाएगी, ठीक है फ्रेंड। स्मार्ट वॉच आने के बाद में उसको कनेक्ट करना है, उसके ऊपर क्लिक करना है। कंप्लीट कंप्लीट आपको चारों स्टेप को कंप्लीट कर लेना है। आप जैसे फ्रेंड चारों स्टेप को कंप्लीट करते हो, अभी देख सकते हो यहाँ पे ये फ़ोटो दिख रही है, वॉलपेपर दिख रहा है। तो मैं अभी यहाँ पे चेंज करने वाला हूँ। तो अभी मैं क्या करता हूँ गाइस, मेरी वॉच कनेक्ट हो चुकी है, फाइंड करके भी दिखा देता हूँ।
और वॉलपेपर लगाने के लिए, वॉलपेपर गाइस अपनी फ़ोटोज़ लगाने के लिए आपको डायल सेटिंग वाले ऑप्शंस पे क्लिक करना है। नीचे की साइड में आना है, आपको कस्टम डायल का एक आपको ऑप्शंस मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक करना है। सिलेक्ट इमेज पे आया और जो भी फ़ोटोज़ मैं लगाना चाहता हूँ, जैसे कि मैं अपनी दूसरी फ़ोटो ले लेता हूँ ये वाली, तो मेरे को ये फ़ोटो लगाना है। तो इसे लगाने के लिए मैं यहाँ से इसको मतलब वो करता हूँ और यहाँ से आपको इंस्टॉल वाले ऑप्शंस पे क्लिक करना है। अब फ्रेंड जैसा कि आप लोग देख सकते हो फ़ोटोज़ है हमारी इंस्टॉल हो रही है। जब तक फ़ोटो फ्रेंड यहाँ से इंस्टॉल होती है तब तक हम लोग वेट कर लेते हैं। वेट करने के बाद में एंड आपके सामने कुछ इस प्रकार से आपकी वॉच के अंदर, स्मार्ट वॉच के अंदर T eight hundred ultra smart watch हो या फिर कोई सी भी हो, फ़ोटो जो वॉलपेपर है लगना स्टार्ट हो चुका है। ओके, सो इस प्रकार से आप लोग आप फ्रेंड जैसा कि आप लोग देख सकते हो फ़ोटो जो गाइस यहाँ से सक्सेसफुली इंस्टॉल हो चुकी है बहुत ही आसानी से, जस्ट दो मिनट के अंदर। इस प्रकार से आप लोग वॉलपेपर को चेंज कर पाओगे, अपनी फ़ोटोज़ को गाइस यहाँ से लगा पाओगे बहुत आसानी से। और यदि आपको वीडियो हमारा पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करना है, चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो चैनल को सब्सक्राइब करना है और ऐसे कमाल के इंटरेस्टिंग वीडियो सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन को ऑल पे सेट करना है। तो दोस्तों मिलते हैं किसी न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much. And दोस्तों हम लोग।